हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं बायोलॉजी का पार्ट 13, ठीक है, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, ठीक है, और पिछला वाला पार्ट जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिए, ठीक है। चलिए बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्मोन है? इन्वर्टेज, एस्कॉर्बिक अम्ल, इंसुलिन या आरएनए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है, ठीक है। आगे बताइए, निम्नलिखित हार्मोन्स में, निम्नलिखित हार्मोन में किसमें आयोडीन होता है? आपके ऑप्शन है थायरॉक्सिन, एड्रीनेलिन, इंसुलिन या टेस्टोस्टेरोन। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो थायरॉक्सिन हो जाएगा, ठीक है। थायरॉक्सिन हा-, हार्मोन्स में आयोडीन पाया जाता है। अब बताइए आगे, विज्ञान की शाखा न्यूरोलॉजी से कौन सा अंग का अध्ययन किया जाता है? आपके ऑप्शन है सीना का या निपुल्स या आँखों या स्नायु तंत्र। तो इसका सही आंसर होगा स्नायु तंत्र, ठीक है। स्नायु तंत्र का अध्ययन किया जाता है न्यूरोलॉजी में। अब बताइए, कोशिका में राइबोसोम का, का क्या कार्य है? तो इसका सही आंसर हो जाए प्रोटीन का संश्लेषण, ठीक है। अब बताइए, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? कूटपाद या कोशिका मुंह या सीलिया या गुदा द्वार। तो इसका सही आंसर हो जाए कूटपाद, ठीक है। कूटपाद द्वारा होता है भोजन का अंतर्ग्रहण अमीबा द्वारा। अब बताइए, मनुष्य में वृद्धि एवं चतुराई का केंद्र है? सेरिबेलम, हाइपोथैलेमस, सेरिब्रम या स्पाइनल कॉर्ड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेरिब्रम, ठीक है। सेरिब्रम मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र होता है। आप बताइए, मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ क्या है? एमिनो अम्ल, यूरिक अम्ल, यूरिया, अमोनिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमोनिया, ठीक है। अब बताइए, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं? थियोफ्रेटस, डार्विन, पुरकिंजे, अरस्तु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा थियोफ्रेस्टस, ठीक है। थियोफ्रेस्टस को जानते हैं वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से। अब बताइए, पौधे को नाम देने वाले विज्ञान कहलाता है?
नामकरण या वर्गिकी या पहचान या वर्गीकरण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्गिकी, ठीक है, वर्गिकी कहा जाता है पौधे के नाम देने वाले विज्ञान को। अब बताइए, जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाता है? वाइब्रियो या गोलाणु या दंडाणु या स्पाइरिला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका गोलाणु, ठीक है, गोलाणु कहलाता है। चलिए आगे चलते हैं। हाँ बताइए, दूध के दही के रूप में जमने का कारण है लैक्टोबैसिलस, माइक्रोबैक्टीरियम या खमीर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा, लैक्टोबैसिलस, ठीक है बच्चों। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए, ठीक है बच्चों। अब बताइए आगे, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है, जीवाणु के कारण या फिर माइक-, माइक्रोप्लाज्मा या विषाणु या शैवाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विषाणु, ठीक है, विषाणु के कारण खसरा होता है। अब बताइए, वृक्षों की छालों पर उगने वाले कवक कहलाते हैं जूफिलस, कॉर्टिकोलस या कोप्रोफिल्स या साइक्सिकोलस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कॉर्टिकोलस, ठीक है, कॉर्टिकोलस कहलाते हैं, ठीक है, कवक वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक कॉर्टिकोलस कहलाते हैं। अब बताइए आगे, किस वर्ग के पौधे में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधे पर लगे रहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जिम्नोस्पर्म, ठीक है, जिम्नोस्पर्म। अब बताइए आगे, गाजर है एक पुष्प है या तना, जड़ या इनमें से कोई नहीं? तो गाजर एक जड़ है, ठीक है। अब बताइए, पौ-, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनती हैं क्या कहलाता है? क्रिप्टोगेम्स या एंजियोस्पर्म या जिम्नोस्पर्म या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा क्रिप्टोगेम्स, ठीक है बच्चों। अब बताइए, नारियल का खाने योग्य भाग होता है भ्रूण पोष, पूर्ण बीज, बीजावरण, फल भित्ति। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भ्रूण पोष, ठीक है। अब बताइए, बीज किससे विकसित होता है? अंडाशयों से, बीजांडों से, पराग कोषों से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीजांडो, ठीक है, बीज विकसित होता है बीजांडों से। अब बताइए, लौंग होता है एक पुष्प, सॉरी शुष्क पुष्प कलिका या बीज या फल या छाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि शुष्क पुष्प कलिका होता है, ठीक है, लौंग। अब बताइए, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? पुष्प या जड़ या छाल या पत्तियां। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छाल, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।